तो हेलो दोस्तो, I am Manis Verma from the Life Prerogates Academy दोस्तो सबसे पहले उन बच्चों को मैं Best of luck कहता हूँ जिनका आज Science exam में हैं यानि कि Science Center में लोजे exam हैं उनको सबसे पहले दोस्तो Best of luck दोस्तो बहुत सारे comment and phone call आ रहे थे मुझे कि सर कैसे हम exam की त्यारी करें और आजी मेरे exam हैं सबसे पहले दोस्तो मैं उन बच्चों के लिए बता दू जिन्होंने पूरे साल अभी तक नहीं पढ़ा है तो पूरे साल नहीं पढ़ा है तो आप क्या पढ़ेंगे लेकिन इतना दो बता सकता हूँ कि आप पास हो जाओं दोस्तो सबसे पहले आप उन बातों को दियान रखें जो आपको exam में करना है करना क्या है आपके exam के अंदर कि first set, second set and third set आप जानते हों कि आपका जो total module है यानि कि science के chapter के अंदर first set, second set and third set ये तीन set इतनी जादा important है एंड गती वाला chapter जो आपका chapter emotion वाला यानि कि गती वाला उसके तीनों पार जरूर कर ले उनके long question and short question जरूर learn कर ले एंड दोस्तों क्या है भाईयो के जो chapter ने सारे उनको जूरू याद कर ले बाईयो के chapter के अंदर बहुत ज्यादा important क्या होता है आपको fact याद करने होते हैं उनके words थोड़े hard होते हैं तो आपको उसको थोड़े fact याद करने होगा और science का exam बहुत ज्यादा easy आने वाला है सबसे बड़े खुसकुपरी के बाद यह है कोई ज्यादा hard exam नहीं है दोस्तों बहुत easy exam आने वाला है तो don't worry and do your best in the exam दोस्तों खास बात आपकी यह है आज कि science exam के अंदर बहुत बच्चे परिसान होते हैं कि हम त्यारी कैसे करें त्यारी करने के लिए कोई ऐसा खास formula नहीं है पहले बता दो आपको ऐसा नहीं कि आप पूरे साल की पढ़ाई आप एक दिन में कर दोगे या एक महने में कर दोगे लेकिन पूरे साल की पढ़ाई आप टॉप करने के लिए नहीं कमसे कम पास होने के लिए तो कर सकते हो वो पास होने के लिए मैंने आप Kriteria बता रखा है और मैंने अपनी लास वीडियो में जिसका link description दिया गया है मैंने इसके लिए बता रहे कौन chapter कौन सा important है वो कितने मासच के chapter आने वाले तो दोस्तों बाईयो के chapter फोकस करें और गति के chapter को ज्यादा देखी और इन चैप्टरों को फोकस करने के बाद आप कुछ कोसन को लर्न कर ले और मैंने अपने पहले वीडियों बता चुका हूँ अगर आपके पास टॉप पब्लिकेसन के गाइड है तो आप उनमें से कोसन जिरूर लर्न करने और ऐसे कोई घवराने वाली बात नहीं है अग्जाम में कोई ज़्यादा दिक्कत नहीं होने वाली है दोस्तो अब बात आती है कि अंसर कैसे लिखे एक्जाम के अंदर सबसे बड़ी बात यही होती है पूरे पढ़ते हो पूरे साल है लेकिन एक्जाम में हमें सिर्फ तीन घंटे मिलते हैं लिखने के लिए दोस्तो झाल सबसे लिखने का सबसे मत सबसे जो अच्छा ठृक होता है वहत है आपका पर अंदर इफेक्टिवन सोनों ठीचर जिससे क्या हो impress हो जाए तो दोस्तों इसके लिए आपको करना क्या है आप कोई साब भी अंसर लिखों कोई साब भी इसमें यह नहीं कि आप पहले second, third, fourth sequence में start करो gets up to him आप कोई भी चाहो आप last say, पीछे से कहीं से भी कोसन प्रवेंगे चैनल लिखकर ज्यादे साज़ाद आप उसको पोइंट भी लिखें ताकि टीचर को अच्छे अच्छे समझ मैं नहीं तो दोस्तों पैन आप बिलू बिलू और ब्लेक पैन ही जुच करना ब्लेक पैन आप हैडिंग के लिए बिलू पैन एक्स्पर्णेशन के ल तो दोस्तों इसी तरह एक और वीडियो के लिए चैनल को सब्सक्राइब कर लें नोटिफिकेशन बैल आइकन ओन कर लें इससे क्या होगा आपको न्यू वीडियो की नोटिफिकेशन सबसे पहरे मिल देखें